ॐ नमः शिवाय। Durlabh Samagri को सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हर नोटिफिकेशन आपको मिले। अगर हमारे ग्रुप में आप शामिल होना चाहते हैं तो ग्रुप के लिंक को आप यहां पर ढूंढ सकते हैं और आप उस पर क्लिक करके हमारे ग्रुप में शामिल हो सकते हैं। ॐ नमः शिवाय। आज मैं बात करूंगा कि पैसे यानी कि धन को कैसे अपनी तरफ आकर्षित किया जाए। आप चाहे इस बात पे विश्वास करें या ना करें, लेकिन हमारे जीवन में जो धन होता है, जो पैसा है, इसकी बहुत बड़ी अपनी एक जगह है और ना चाहते हुए भी हम इसको जितना हो सके अपने पास रखना चाहते हैं या हर कोई यूं कहिए कि आज इसके पीछे भाग रहा है। कुछ ऐसी तांत्रिक क्रियाएं होती हैं जिनको अगर आप करें तो आपको धन की कभी कमी नहीं होगी, चाहे आप कोई नौकरी करें ही ना या आप कुछ भी ना करें, आप सिर्फ वो क्रियाएं करें तो आप धन इतना ज़्यादा पा सकते हैं, वो भी घर बैठे हुए। बहुत से लोग बोलते हैं कि धन जो है वो सिर्फ मेहनत करने से मिलता है, जो मेहनत नहीं करेगा उसे धन नहीं मिलेगा। ये सब बकवास होता है, ये सारी वीडियोस झूठ होती हैं, बिना मेहनत के धन मिलता ही नहीं है। तो मैं उनको बताना चाहूँगा कि बहुत से जो बच्चे होते हैं वो ऐसी जगह पर भी पैदा हो जाते हैं या ऐसे घरों में भी पैदा होते हैं जिनको कभी कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उनके लिए सब कुछ ऑलरेडी पहले से ही एडजस्टमेंट होती है, पहले से ही सारी तैयारियां होती हैं। तो ये सब चक्कर क्या है, ये होता कैसे है? देखिए, इसमें सबसे बड़ा जो रोल होता है वो अपने भाग्य का होता है, अपने कर्मों का होता है। अगर आप कर्म अच्छे करेंगे तो आपके साथ बुरा होने का सवाल ही नहीं होता। दूसरी बात यह है कि अगर आप चाहते हैं कि आपके पास धन हमेशा टिका रहे तो इसके लिए कुछ सटीक उपाय होते हैं, उनको कर लीजिए, उनको तो कोई भी कर सकता है। और ये उपाय ऐसे होते हैं जैसे एक बार इनको कर लिया तो धन की कभी कमी आपके पास, आपके जीवन में नहीं होगी और आपके जो साथ रहते हैं उनके ऊपर भी असर पड़ेगा और उनकी धन की समस्या भी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे उपाय होते हैं, तो मैं उनमें से ही आपको कुछ छोटे-मोटे उपाय बताता हूँ। आप उनको बड़े ही ध्यान से सुनिए और जैसे मैं बताता हूँ वैसे आप लिख लीजिए। सबसे पहली बात तो ये है कि मैं आपको बताता हूँ, एक सबसे सरल उपाय बताता हूँ। मैंने अपने एक वीडियो में बताया है, एक रुपये के नोट को आपको फोल्ड करके यानी कि उसको मोड़ के त्रिकोण आकार में और अपने पर्स में रख देना है। ये भी बहुत चमत्कारी उपाय है, आप करिए। देखिए, कहीं ना कहीं त्रुटि या कमी हो जाती है, उसकी वजह से फिर रिजल्ट्स नहीं आते और लोग समझते हैं कि ये वीडियो जो है ये सब फेक है। तो ऐसा नहीं है, कहीं ना कहीं हमारे अंदर कमी होती है और उसकी वजह से ही रिज़ल्ट नहीं आते। तो आप दोबारा चेक करिए और उसको उसी तरह से फोल्ड करके रखिए जैसे वीडियो में बताया है। हालांकि वो है तो एक रुपये का नोट, लेकिन उसमें बहुत ताकत है पैसे को और अपने से ज़्यादा पैसों को अपनी तरफ खींचने की।
और ये किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं, किसी भी मुहूर्त में, इसमें कोई ऐसी चीज़ लागू नहीं होती है। बस बशर्ते ये कि आपका जो पर्स है वो फटा हुआ ना हो, कहीं से भी ना फटा हो। और हर साल आप अपना जो पर्स है वो चेंज कर लिया करें, मतलब बदल लिया करें, या फिर अगर आप नहीं बदल सकते तो उसे फटने ना दें। और दूसरी बात यह है कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो अपने पर्स में पैसों को बड़े संवार के रखते हैं, मतलब पहले दस रुपये, फिर पचास, फिर सौ, फिर हज़ार, इस तरह से वो उनको बहुत ही अच्छे तरीके से रखते हैं। तो देखिए, जब आप किसी चीज़ को इतना ज़्यादा प्यार देते हैं, इतनी ज़्यादा ऊर्जा देते हैं उसको, तो वो आपसे दूर कैसे जाएगी? आप उनको इतना ज़्यादा प्यार दे रहे हैं तो देखिए जो नोट हैं वो आपके पर्स में वही नोट बने रहेंगे, वो दूसरे नोट को आने ही नहीं देंगे। याद रखिएगा, चीज़ वही बिगड़ती है जिसकी ज़्यादा केयर होती है, जिसको ज़्यादा लाड प्यार मिलता है। तो आप नोटों को उस तरह से ना रखें जिस तरह से आप रखना चाह रहे थे अब तक। आप उनको नॉर्मल तरीके से भी रख सकते हैं, उल्टे सीधे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस उनको इतना सज सवार के मत रखिए, नहीं तो वो नोट आपके पर्स में ही रहेंगे और वो दूसरे नोटों को आने ही नहीं देंगे। सुनने में बड़ा बेचीदा लगेगा आपको कि ये कैसी बातें हैं, लेकिन आप एक बार करके देखिए, आपको यकीन होगा। इस संसार में सब कुछ होता है, जो आप सोच भी नहीं सकते वो भी होता है, लेकिन ये वैसी ही बात है, जिसने देखा वो विश्वास करेगा और जिसने नहीं देखा वो नहीं मानेगा। दूसरी बात मैं आपको बताता हूँ, आपने ट्रेन में बहुत बार सफ़र किया होगा, आपने आ, मैंने तो बहुत बार किया है और आपने भी किया होगा, और आपको ट्रेन में किन्नर भी मिले होंगे। बहुत लोग जानते भी होंगे, लेकिन मैं फिर भी बता देता हूँ जिनको नहीं पता कि किन्नर जब आपको, यानी कि हिजड़ा जब आपको एक रुपये का सिक्का दे तो आप उसे अपने पर्स में रख लें, किसी को दिखाएं भी ना। कहते हैं कि इन जो किन्नर होते हैं इनके दिए हुए सिक्के में इतनी शक्ति होती है कि ये धन को आपकी तरफ खींच के ला के आपके पास बनाए रखता है और ये बहुत असरदार होता है। तो मैं ये नहीं कह रहा कि आप जाके मांगें, जब भी किन्नर आए या कुछ आपसे, अगर वो आपसे पैसे मांग रहे हैं तो आप उसे पाँच दस रुपये दे सकते हैं, और अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई तो वो आपको बदले में एक रुपये का सिक्का देगा, या उस एक रुपये के सिक्के को आपको बड़े ही संभाल के रखना है और किसी की नज़र ना पड़ने दें। वो एक रुपये का सिक्का आपको माला माल कर देगा, इतनी शक्ति होती है उसमें। एक और उपाय बताता हूँ आपको, और एक और सरल उपाय है। एक जेड प्लांट नाम का पौधा आता है, वो आप मार्केट से भी ले सकते हैं, या फिर अगर आप ध्यान देंगे तो आपके घर के आसपास भी आपको कहीं मिल जाएगा। उसकी पहचान ये होती है कि उसके पत्ते जो होते हैं बिल्कुल गोल होते हैं सिक्के जैसे, और उसमें भी इतनी शक्ति होती है कि वो भी आपके घर में धन की कमी कभी नहीं होने देगा। आपको करना सिर्फ इतना है कि उसका एक पौधा आप अपने घर में इंडोर में लगा लीजिए, और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना, बस उसको सूखने नहीं देना है, उसको प्रॉपर पानी दीजिए, और जैसे कि साधारण पौधे होते हैं उसको वैसे ही आप पानी देते रहिए और उसकी देखभाल कीजिए। आप कुछ ही समय में आप देखने लगेंगे कि धन के मामले में आपको जो है लाभ होने लगेगा, प्रॉफिट होने लगेगा, आपकी कर्ज जो है वो चुकने लगेंगे और आपको ऐसा बेनिफिट होगा कि आप सोच नहीं सकते। और इस पौधे की सबसे बड़ी बात यह है कि इसको तोड़कर आप दोबारा भी लगा सकते हैं, मतलब इसकी टहनी तोड़ के लगा सकते हैं और ये लग जाता है। तो आपको जितना प्रॉफिट हो रहा था आप उसको डबल कर सकते हैं। और इसी तरह आप इसको बहुत ज़्यादा अपने रूम में लगा सकते हैं अलग-अलग करके। और ये बहुत ही प्रभावशाली है क्योंकि इसे मैंने खुद भी इस्तेमाल किया है और इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। आप ट्राई करके देखिए, उसके बाद आप खुद विश्वास करेंगे। एक और आपको बताता हूँ धन से जुड़े हुए समस्या के रामबाण उपाय। आपको मैंने पानी की बोतल का उपाय बताया था, आपको सिर्फ इतना करना है कि उसके ऊपर लिख देना है जो भी आप चाहते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप उसके ऊपर लिख दें एक करोड़ या दो करोड़ और फिर पानी पीना शुरू करें और आप सोचेंगे कि मुझे मिल जाए, तो देखिए ऐसा तो कभी नहीं होगा। आपको उसके ऊपर सिर्फ वो लिखना है जो आपको लगता है पॉसिबल हो सकता है और उसके बाद उस पानी को पीना शुरू कीजिए। धीरे धीरे धन की समस्या ख़त्म हो जाएगी। मिसाल के तौर पे आप उसके ऊपर लिख सकते हैं मनी, या फिर आप जितनी इनकम चाहते हैं उससे कुछ बड़ी रकम आप लिख सकते हैं। जैसे कि आपकी इनकम दस हज़ार है तो आप पंद्रह हज़ार लिख सकते हैं। और ये पानी वाला उपाय जो है ये हर चीज़ में काम करता है, प्यार, मोहब्बत, कर्ज़ आदि किसी भी चीज़ में आप सिर्फ इस पानी वाले जो उपाय है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक और आपको मैं बताता हूँ, जो नोट होता है, अगर आपके पास कोई नोट है उस पर सेवन एट सिक्स नंबर है तो उसको आपको अपने पर्स में रखना है, मतलब उसको बिल्कुल कहीं से फटा हुआ ना हो और उसके ऊपर कुछ लिखा हुआ ना हो, उस नोट को अपने पर्स में रखिए। ये भी बहुत देखा गया है कि ये भी कारगर होता है। इससे भी आपको जो धन की समस्या है उसमें निदान मिलने लगता है। सिर्फ एक ही रखें, एक से ज़्यादा ना रखें। लोग ये करते हैं कि तीन चार नोट रख देते हैं और वहीं पे ऊर्जा ख़त्म हो जाती है। तो आप सिर्फ एक ही नोट रखिए। और जो लोग <clears throat> मेरी वीडियो का इंतज़ार कर रहे थे उनके लिए मैंने अब वीडियो बनाना शुरू कर दिया है और अब मैं अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर आपके लिए वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि लोग, बहुत से लोग मेरे से पूछते हैं। तो आज मैंने धन यानी कि पैसे के संबंधित वीडियो बनाई है। बहुत सारे, इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे रास्ते हैं जिनके ज़रिए आप धन को बिना कुछ किए भी हासिल कर सकते हैं, जैसे कि हत्ता जोड़ी सी आर सिंगी, एक मुखी रुद्राक्ष, रथ का बांधा और ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको अगर आप अपने पास रखते हैं तो आपको कुछ नहीं करना, सारी चीज़ें वो अपने आप आपके लिए करेंगे। और मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि जो लोग हमारे वीडियोस को फॉलो करते हैं, देखते हैं, ग्रुप में ऐड हैं, तो वो वीडियोस को देखते रहिए और जितना हो सके शेयर कीजिए, लाइक कीजिए।
और दूसरों का भी भला कीजिए। आप वीडियो शेयर करेंगे तो उनका ज़रूर भला होगा। और कुछ भी पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए, मैं आपको रिप्लाई नहीं कर पाऊँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों के मैसेजेस आते हैं मेरे पास एक दिन में, तो इसको थोड़ा रिप्लाई करना मुश्किल होता है। लेकिन मैं यही चाहूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा लें। और अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं या कुछ आप बताना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। पहले कॉल ना करें, सीधा मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मेरा नंबर आप देख सकते हैं, आपके सामने फ्लैश हो रहा है। और मैं आपसे ज़रूर पूछना चाहूँगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। जो भी आपकी राय होगी वो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखिए। और इसी तरह जुड़े रहिएगा Durlabh Samagri के साथ, ताकि मैं आपको दे सकूँ और भी रोचक वीडियोस। और जो मेरी अगली वीडियोस हैं ये इससे भी ज़्यादा प्रभावशाली कुछ ऐसे उपाय हैं जो बहुत ही जल्दी असर करते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आप जुड़े रहिए Durlabh Samagri के साथ। ओम नमः शिवाय।